बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका kitchen expert उमैर भट्ट एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। जी व्यूअर्स, आज मैं आपको एक बहुत स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाला हूं जिसका नाम है chicken steak. Chicken steak बहुत आसानी से और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में ये बन जाता है और ये इंटरनेशनली भी बहुत पसंद की जाती है ये डिश। तो आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले एक किलो चिकन चाहिए, बोनलेस चिकन होना चाहिए और उसके पीसेस आपने इस तरह से कर करवा लेने हैं उसी से ही। इसके बाद मसालों में हमें चाहिए होगा नमक, काली मिर्च, सूखा धनिया पिसा हुआ, पेपरिका पाउडर, सोया सॉस, लीमू एक अदद हमें चाहिए होगा। और जो सॉस हमने बनानी है उसके लिए हमें प्याज, अदरक का पाउडर, मस्टर्ड क्रीम, मक्खन चाहिए होगा। हम मक्खन में ये तैयार करेंगे, आप ऑयल में भी कर सकते हैं लेकिन हम इसको बटर में तैयार करने लगे हैं। और इसके लिए हमें दूध चाहिए होगा और क्रीम चाहिए होगी। और इसके साथ साथ हमें हमने ये पोटैटोज़ लिए हैं, ऑलरेडी बॉइल्ड कर लिए थे हमने, मैश भी कर लिए हैं इसको। और वेजिटेबल्स भी हमें इसके लिए चाहिए, जो मिक्स वेजिटेबल आप देख सकते हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ऑलरेडी हमने जो पानी था वो गर्म कर लिया हुआ था। इसमें हम सबसे पहले जो आपके वेजिटेबल्स हैं हम इसको बॉईल कर लेंगे। ये गाजरें ली थी हमने, गाजरें, मटर और बीन्स ली हैं। ये हम इसमें इसको बॉईल करके निकाल लेते हैं। सिर्फ एक से दो मिनट के लिए हम इसको बॉईल करेंगे गर्म पानी में। इसमें हाफ टी स्पून आपने नमक भी ऐड कर देना है साथ ही, जैसे ये बॉयल हो रहे हैं हाफ टी स्पून नमक और वन टेबल स्पून सिरका, वाइट सिरका इसमें आपने शामिल कर देना है। आंच हल्की कर देते हैं थोड़ी। ये दो मिनट हो चुके हैं, इसे दो से तीन मिनट। अब हम ये सब्जियां जो हैं इसमें से पानी निकाल लेते हैं और इसको एक प्लेट में रख लेंगे। जी हमने ये पानी निकाल के इसको आपने प्लेट में रख देना है। जी हम सबसे पहले चिकन को मसाले लगा लेते हैं। मसाले लगाने से पहले आपने चिकन को एक कांटे से इस तरह से आपने उसको तमाम पीसों को कट लगा देने हैं।
और इसके बाद हम सबसे पहले आपने नमक वन टीस्पून लेना है, क्योंकि वन के जी चिकन है, इसमें हम वन टीस्पून इतनी क्वांटिटी में आपने नमक लगाना है इसको। इसके बाद काली मिर्च वन टीस्पून इतनी क्वांटिटी, सूखा धनिया पिसा हुआ जो है one teaspoon, paprika powder one teaspoon, इससे अच्छा कलर आ जाएगा इसका। और सोया सॉस ये हमने थ्री टेबलस्पून लिया था, ये हम इसमें ऐड कर देते हैं इस तरह। थ्री टेबलस्पून आपने सोया सॉस इसमें ऐड करना है। और मस्टर्ड पेस्ट जो थी वो आपने दो टीस्पून इसमें वो भी शामिल कर देनी है, मस्टर्ड पेस्ट। अब हम इसको हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लेना है आपने तमाम मसालों को। ये अच्छी तरह मिक्स करके आपने इसमें जो हमारे पास लीमू था एक अदद, वो आपने इसमें उसका रस मिक्स कर देना है उसमें। ये हमने एक अदद लीमू और साथ ही आपने ऑयल भी इसमें दो से तीन टेबलस्पून ऑयल भी शामिल कर देना है, दो से तीन टेबलस्पून जस्ट। जब आप देख सकते हैं कि हमने इसको मिक्स कर दिया अच्छी तरह, और इसको मैरिनेट करने के लिए आपने forty to forty five minutes इसको रखना है ताकि इसमें जो मसाले हैं वो इसमें शामिल हो जाएं अच्छी तरह। अब फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। जी, जब तक हमारा चिकन मैरिनेट हो जाता है उसमें हम सॉस बना लेते हैं उतने टाइम में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बटर जो आपको फिफ्टी ग्राम्स मैंने बोला था वो आपने इसमें फिफ्टी ग्राम्स बटर शामिल कर देते हैं। जी, आप देख सकते हैं बटर गर्म हो चुका है। इसमें सबसे पहले आपने प्याज जो था, ये छोटा प्याज लेना है आपने एक अदद, और उसको बारीक कटिंग कर लेनी है, इसमें ऐड कर देना है। ये white sauce बना रहे हैं हम, तो सोते करेंगे। आंच आपने हल्की रखनी है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी है आंच।
जी प्याज हमारा सोते हो गया। अब इसमें साथ ही आपने जो दूध है, ये हाफ कप होगा, हाफ कप दूध इसमें आपने ऐड कर देना है। एक दफ़ा इसको मिक्स करते हैं जी। साथ ही इसमें आपने हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून नमक लेना है, वो आपने इसमें ऐड कर देना है। साथ ही हाफ टी स्पून काली मिर्च वो ऐड करनी है और अदरक का पाउडर जो है वो आपने हाफ टी स्पून लेना है। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं अदरक की। और दोबारा इसको आपने अच्छी तरह मिक्स करते रहना है। इस तरह आपने साथ साथ इसको हिलाते रहना है, बराबर इसको आपने रोकना नहीं, इसको हिलाते रहना है। साथ अब इस पर अब क्रीम जो थी हमारी, ये दो सौ ग्राम क्रीम है, हम इसमें ऐड करने लगे हैं दो सौ ग्राम क्रीम। और दोबारा आपने इसको इस तरह से मिक्स करते रहना है, इस तरह से जी। साथ ही अब आप इसमें जो धनिया है हमारा हरा धनिया, वो आपने इसमें ऐड करके इसको इस तरह से हिलाते रहना है। सिर्फ एक से दो मिनट आपने इसको हिलाना है और ये आपकी सॉस बिल्कुल रेडी है जी। हमारा चिकन जो है मैरिनेट हो चुका है, पैंतालीस मिनट्स हो गए थे। तो आइए अब आप इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए आपने एक ग्रिल पैन लेना है। ग्रिल पैन पे आपने ऑयल ज़्यादा नहीं लगाना, जस्ट आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा ऑयल लेना है आपने। थोड़ा सा ऑयल लेके इस तरह आपने उसको लगा के अब इस पे हम जो पहले अपना चिकन का पीस है, आप देख सकते हैं कितना कम ऑयल लिया हमने। अब आपने एक पीस लेना है यहाँ से उठा के इस तरह से आपने इसको फ्राई करना है। ये दूसरा पीस ले लेते हैं हम। पहले आपने एक साइड पकानी है, इसको बार बार आपने चेंज नहीं करना। पहले एक साइड अच्छी तरह पका के फिर इसकी दूसरी साइड पकाएंगे। आंच आपने बिल्कुल नॉर्मल रखनी है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी। जी आप देख सकते हैं कि हमारी सॉस वो भी रेडी है। जो हमारे पोटैटोस थे मैश्ड हुए हुए, उसको भी हम थोड़ा सा अब आपको बताऊंगा क्या करना है। हमारी वेजिटेबल्स जो हैं अब उसको आपने सोते करना है। थोड़ा सा हम मक्खन लेंगे, पैन लेके आपने उसमें मक्खन में हम इसको सोते करते हैं। दूसरी साइड पर चिकन देख रहे हैं फ्राई हो रहा है हमारा, तो हम उतनी देर में सोते कर लेते हैं अपने इसको वेजिटेबल्स को।
इसमें साथ ही आपने ये वेजिटेबल्स जो हैं इसमें शामिल कर देना है। इसमें जी ठीक दो मिनट के बाद हम इसको प्लेट में निकालने लगे हैं। आप देख सकते हैं हमारी ये वेजिटेबल्स होते हो गया है। बाज़ लोग इसको मशरूम के साथ सर्व करते हैं, हमने वेजिटेबल्स के साथ किया है क्योंकि इसकी लुक बड़ी अच्छी आएगी। ये पोटैटोज़ को हमने ज़्यादा कुछ नहीं करना, जैसे इसमें नमक हम हाफ टी स्पून, ये हमारे तीन तीन अदद पोटैटोज़ थे दरमियाने साइज़ के, इसमें आपने हाफ टी स्पून नमक और काली मिर्च जो है हाफ टी स्पून वो भी इसमें आपने ऐड कर देनी है और इसको मिक्स कर देना है। मक्खन भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, लेकिन हम नहीं कर रहे। इसको आपने इस तरह से मिक्स कर देना है। ये जस्ट इसके साथ सर्व होगी। ले जी हमारे आप पोटैटोज, सॉस और वेजिटेबल्स बिल्कुल रेडी हैं। जस्ट वेट कर रहे हैं हम अपने चिकन का। तो इसकी आप साइड भी चेंज करते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है। ये आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। साइड हम इसकी दोबारा चेंज करके देख लेते हैं। ज़बरदस्त, बिल्कुल हमारा रेडी हो गया। हम इस तरह बाकी पीस भी जो हमारे हैं हम उसको भी ग्रिल कर लेते हैं। आपको यहाँ बताता जो ज़रूरी बात है वो ये है कि ये पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे इसको पकने में, यानी इसमें आपने जल्दी नहीं करनी, इसको आराम से आपने हल्की आंच पे, दरमियानी आंच पे आपने इसको पकाना है। तो आप देख सकते हैं जूम में भी कि ये हमारे बिल्कुल रेडी हैं और हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। जी आप देख सकते हैं हमने इसको डिश आउट कर लिया है और कितना ज़बरदस्त कलर आया है इसका। आप वेजिटेबल्स का कलर देख सकते हैं, सॉस देख सकते हैं, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की, उस इंशाल्लाह उससे बेहतर होगी।
जी आइए टेस्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख सकते हैं कितने आराम से ये टूट गया।
जी ज़बरदस्त माशाल्लाह, बहुत अच्छा इसका टेस्ट, बहुत सॉफ्ट जूसी। ज़रूर इसको घर में आप ट्राई कीजिएगा। तो मेरे वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।